भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का तीसरा और निर्णायक टी ट्वेंटी मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में समाप्त हो गया। यह मुकाबला कई मायने में एक यादगार मुकाबला बन गया। दरअसल इस मैच में भारतीय क्रिकेट टीम टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी। भारत की तरफ से ईशान किशन और शुभमन गिल ने पारी का आगाज किया। ईशान किशन सिर्फ एक रन बनाकर पवेलियन लौट गए, लेकिन दूसरे छोर से शुभमन गिल ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय करियर का पहला शतक लगा दिया। शुभमन गिल इस मैच में तिरसठ गेंद का सामना करते हुए एक सौ छब्बीस रन बनाकर अंत तक नाबाद रहे और इसी के साथ शुभमन गिल ने विराट कोहली का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। दरअसल दो हज़ार बाईस में विराट कोहली ने अफगानिस्तान के खिलाफ एक टी ट्वेंटी मुकाबले में एक सौ बाईस रन की पारी खेली थी, जो भारत की तरफ से किसी भी खिलाड़ी का टी ट्वेंटी में व्यक्तिगत सर्वोच्च स्कोर था। लेकिन अब यह रिकॉर्ड शुभमन गिल के नाम हो चुका है, क्योंकि शुभमन गिल ने एक सौ बाईस रन के रिकॉर्ड को तोड़कर एक सौ छब्बीस रन का व्यक्तिगत स्कोर इस मैच में खड़ा किया। शुभमन गिल के अलावा इस मैच में हार्दिक पांड्या ने तीस रन, राहुल त्रिपाठी ने चौवालीस रन और सूर्य कुमार यादव ने चौबीस रन का योगदान दिया। इन चारों बल्लेबाज के दम पर भारतीय क्रिकेट टीम इस मैच में निर्धारित बीस ओवर में दो सौ चौंतीस रन का स्कोर खड़ा किया और न्यूजीलैंड की टीम को इस मैच को जीतने के लिए दो सौ पैंतीस रन का विशाल लक्ष्य दिया। लेकिन न्यूजीलैंड की शुरुआत बेहद ही खराब रही। हार्दिक पांड्या और अर्शदीप सिंह ने शानदार गेंदबाजी करते हुए मात्र सात रन के स्कोर पर न्यूजीलैंड के चार बल्लेबाजों को पवेलियन भेज दिया। इक्कीस रन जाते जाते न्यूजीलैंड की आधी टीम पवेलियन में लौट चुकी थी और इस मैच में भारतीय तेज गेंदबाज के सामने न्यूजीलैंड के एक भी बल्लेबाज टिक नहीं पाए और न्यूजीलैंड की पूरी टीम छियासठ रन के स्कोर पर ऑल आउट हो गई और भारतीय टीम इस मैच को एक सौ अड़सठ रन से जीतने में सफल रही। भारतीय टीम इस मैच को एक सौ अड़सठ रन के बड़े अंतर से जीतकर सीरीज को दो एक से जीत लिया है। इस सीरीज में मैन ऑफ the series का पुरस्कार हार्दिक पांड्या को दिया गया। वहीं इस मैच में मैन ऑफ the match का पुरस्कार शुभमन गिल को एक सौ छब्बीस रन की नाबाद पारी खेलने के लिए दिया गया।